class 10th के प्यारे विद्यार्थियों ध्यान दें, आज की इस वीडियो में आपका त्रैमासिक परीक्षा पेपर जो social science का होने वाला है उसका सेट ए आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं। जैसे ही कोई सेट बी नाम से आएगा वो भी आप, आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। जी वास्तव में आपको पूर्णांक 75 में से 75 चाहिए तो ये पूरा पेपर आप याद करके त्रैमासिक परीक्षा में जरूर जाइएगा। क्लियर है। जैसे यहाँ पर सही विकल्प में भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य है, मतलब सर्वाधिक साक्षरता मतलब जहां पर सबसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं केरल में। क्लियर है। निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? तो चना क्या है सबसे ज्यादा रबी की फसल के अंतर्गत आता है, है ना। जैसे आपका चावल, कपास, मोटे अनाज, ये चावल चना नहीं। क्लियर है। प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधियां है तो मछली पकड़ना। गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब की गई? 1915 में। मैंने सभी पर टिक मार्क कर दिया है। और एक विशेष सूचना ये थी कि नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी पेपर प्रोवाइड हो रहे। कोई भाई कोई दोस्त हो आपका तो ninth tenth eleventh twelfth channel के लिंक जरूर पहुंचाइए। जो उनके स्तर से क्लास में होंगे उनके पेपर वो देख लेंगे। क्लियर है। यदि नाइन्थ होंगे तो नाइन्थ का पेपर देख लेंगे। क्लियर है। उन्हें चैनल के लिंक जरूर पहुंचाएगा आप। क्लियर है। आपके जो टच में हो, है ना। सरकार का कौन सा रूप बेहतर है? तो अराजकता, है ना। और भारत की प्रमुखतम आयात वस्तु है खनिज तेल। रिक्त स्थान है। औसत आय को डेस कहा जाता है तो प्रति व्यक्ति आय। क्लियर है। क्या कहा जाता है? प्रति व्यक्ति आय। कपास डेस का पहला प्रतीक है तो नए युग का। किसका है? नए युग का। भारत में सड़क जाल लगभग किलोमीटर में फैला हुआ है तो छप्पन लाख वर्ग किलोमीटर में क्या फैला हुआ है? सड़क जाल, मतलब सड़क बनी हुई छप्पन लाख वर्ग किलोमीटर में, है ना। भूमिगत जल साधन का एक उदाहरण है तो नवीनीकरण। बेल्जियम का एक छोटा सा देश है यूरोप। तीन चौथाई धरातल से ढका हुआ है तो क्या ढका हुआ है? जल ढका हुआ है। कितना? तीन चौथाई भाग, मतलब चौथाई है जिसमें तीन चौथाई भाग में क्या हुआ? जल ही जल है। क्लियर है। सही जोड़ी देखिएगा अच्छे से, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और चाय सबसे ज्यादा असम में होती है। बोर्न आपका जो यंग यूरोप। कांडला की बात करूं तो आपका गुजरात। नेपोलियन की हार 1815। कपास जो है वो महाराष्ट्र में पैदा होता है। और महानंदी तो आपका उन्नीस सौ उनतीस में। क्लियर है। और अच्छे से ले लीजिए। और जैसे हम यहाँ पर पेज पलटेंगे तो आपका जो बचा हुआ है एक वाक्य वो आ जाएगा। लॉर्ड बायरन कौन था? तो एक क्या था? अंग्रेजी कवि था। क्या था? एक अंग्रेजी कवि। बेल्जियम की राजधानी बताई तो ब्रुसेस या ब्रुसलेस, है ना।
जीडीपी में सबसे अधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो तृतीयक क्षेत्र का। मानस बाघ रिजर्व कहाँ स्थापित है? असम में। श्रीलंका किस वर्ष में स्वतंत्र बना था? तो 1948 में बना हुआ था। क्लियर है? और लास्ट है, आनंद मठ उपन्यास किसने लिखा था? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। क्लियर है? सत्यासत्य देखिएगा। औसत आय को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। क्लियर, गलत बात है क्योंकि औसत आय को प्रति व्यक्ति आय कहा जाता है, है ना। 1913 से 1918 के बीच कीमतें अधिक रह गई थी, तो यह बात भी गलत है। सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था का तृतीय क्षेत्र है, सत्य, ये दोनों असत्य आ जाएंगे। कृषि तथा उद्योग एक दूसरे के पूरक हैं, तो बिल्कुल बात सत्य है, है ना। छठा देखिएगा, संयुक्त उद्योग से आप क्या समझते हैं? वैश्वीकरण से किस उपभोक्ता वर्ग को अधिक लाभ हुआ? ये क्वेश्चन आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा class 10th social science के नाम से। क्लियर है? और नहीं भी मिले क्वेश्चन तो आपकी जहाँ से आपने क्लास पढ़ी या कोचिंग पढ़ी वहाँ पर ये बताए होंगे, वहाँ से इनको याद फटाफट कर लीजिए। बहुत ही कम टाइम में, इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं है, और जितना हो सके आराम से शांत स्वभाव से याद करोगे तो आपको याद रहेगा, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है ना। भारत में उगाई जाने वाले मुख्य रेशेदार फसलें मैंने बता दी है, रबी खरीफ फसलों के नाम बता दिए, सेवा क्षेत्र क्या है, है ना, नगद व व्यापारिक फसलें से क्या से, मतलब बहुत सारी चीज़ें भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। क्लियर है? कॉर्नेला क्या था, औद्योगिक मजदूर से क्या से, सतत पोषणी विकास से क्या आशय, जलोढ़ और काली मिट्टी में अंतर मिल जाएगा। वन पर्यावरण के महत्वपूर्ण अंग है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। यहाँ से आपके तीन तीन नंबर के ये प्रश्न भी आपको मिल जाएगा। एकांतात्मक शासन के दोष मिल जाएंगे, परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा में अंतर आपको मिल जाएंगे, है ना। भारत के लोग रोलेट एक्ट के विरुद्ध क्यों थे, है ना। जलियांवाला बाग, दल व्यवस्था, भारत में खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय। मैंने कहा ना अधिकतर चीज़ें मिल जाएगी, पर नहीं मिल रही तो आपके जो सर ने बताए प्रिंटेड नोट्स में लिखे होंगे वहाँ से इनको याद जरूर कीजिएगा। इस प्रकार मैंने आपको जो social science का आपका जो त्रैमासिक पेपर का सेट ए था वो अच्छे से प्रोवाइड करा दिया, अच्छे से मेहनत कीजिएगा। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे class 10th के social science के सभी विद्यार्थी इसको अच्छे से कवर कर सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में।